हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। एक बड़ी भर्ती का न्यूज़ लेकर के आ गया हूं दोस्तों, जिसमें किसी भी प्रकार का एग्ज़ाम नहीं होगा और किसी भी प्रकार का सभी कैटेगरी के कैंडिडेट को जीरो जीरो एग्ज़ाम फीस रहेगा या फिर फॉर्म ऑनलाइन अप्लाई या ऑफलाइन अप्लाई जो भी आगे बताने वाला हूँ उसका जीरो जीरो आप लोगों का एग्ज़ाम एग्ज़ाम फी या फॉर्म फी है दोस्तों, चाहे वो कोई सा भी कैंडिडेट हो, चाहे जनरल हो, ओबीसी हो, ईडब्ल्यूएस हो। ठीक है साथियों, और इस भर्ती में किसी भी प्रकार का एग्जाम नहीं होगा, एक अलग से सिलेक्शन का प्रोसेस है। ठीक है, उसमें अगर आपका 40 परसेंट है ना, तब भी आप आसानी से इस भर्ती को पा सकते हो। तो क्या है प्रोसेस, आगे कंप्लीट आसान भाषा में जानकारी देने वाला हूं। चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा, ताकि ऐसी जो नई नई भर्ती आते रहती है उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको पता चले। मैं चाहता हूं कि बहुत सारी ऐसे भर्तियां आती है जिसके बारे में हमें पता नहीं चलता ज़्यादा ज़्यादा कैंडिडेट को, तो वो सभी के बारे में आप लोगों को सभी को पता चले। ठीक है, बहुत सारे जो गवर्नमेंट नौकरियां की वेबसाइट है जो बताती है वो बहुत सारे पदों को नहीं करती, जो फेमस फेमस पद होता है, फेमस फेमस गवर्नमेंट जॉब होता है, उसी को जानकारी देती है। तो ऐसा ना हो, इसके लिए मैं ऐसा कर रहा हूँ दोस्तों। चलिए सबसे पहले बता दूं, ये जो भर्ती आई है वो जिला एवं सत्र न्यायालय के तरफ से नया भर्ती आई है दोस्तों। ठीक है, ये जो भर्ती है इसका अप्लाई डेट एक चार तेईस से एक पाँच तेईस, यानी कि एक महीना का आपको टाइम है। ठीक है, group D का ये सरकारी नौकरी है, जिला एवं सत्र न्यायालय के तरफ से group D के अंतर्गत ये नौकरी है और वो भी गवर्नमेंट जॉब है। ठीक है साथियों, एज क्राइटेरिया की बात करें तो 18 से 30 साल रखी गई है। ठीक है, 18 से 30 साल का कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एग्जाम फीस की बात करें तो जीरो जीरो ऑल कैटेगरी। ठीक है, क्वालिफिकेशन की बात करें, यानी कि इस नौकरी के लिए जो क्वालिफिकेशन रखी गई है वो पांचवी पास और आठवीं पास कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं, जो प्राय प्राय सभी कैंडिडेट होते हैं। ठीक है, पद का नाम के बारे में बात करें तो कौन-कौन सा पदों पे भर्ती आई है, तो ये जो भर्ती है वाहन चालक के पदों पे भर्ती है, दूसरा चौकीदार के पदों पे, तीसरा वाटरमैन के पदों पे, चौथा स्वीपर के पदों पे। इस प्रकार से चार प्रकार की भर्ती आई है। एक बार फिर से देख लीजिए, वाहन चालक, चौकीदार, वाटरमैन, स्वीपर, इस पदों पे भर्ती आई है दोस्तों। बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि सर आप लिंक प्रोवाइड नहीं करते, मैं सभी गवर्नमेंट जॉब का लिंक प्रोवाइड करता हूं। अब से मैंने अपना कमेंट बॉक्स में लिंक देना स्टार्ट कर दिया है और नोटिफिकेशन आपको मिलेगा मेरा teligram चैनल में। तो teligram चैनल का भी लिंक दिया हूँ। teligram चैनल खुलता नहीं है ऐसे बोलते हैं, तो आप लोगों को बता दूं teligram चैनल के जगह मेरा चैनल का नाम भी लिख करके teligram में सर्च कर देंगे तो आ जाएगा। ठीक है साथियों, अब बता दूं इसका सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बात करते हैं। तो ये जो वाटरमैन, वाहन चालक, चौकीदार, स्वीपर के पदों पे जो भर्ती आई है, उसका सिलेक्शन प्रोसेस में किसी भी प्रकार का रिटर्न एग्जाम नहीं होने वाला है साथियों। अब रिटर्न एग्जाम नहीं होने वाला है तो बच्चों के मन में ख्याल आता है कि क्या सर मेरिट बेसिस एग्जाम होगा? तो मेरिट बेसिस भी एग्जाम नहीं होने वाला है। तो अब इसमें सिलेक्शन कैसे होगा? तो आपको बता दूं, इसमें सिलेक्शन आपका साक्षात्कार के हिसाब से होगा, ठीक है, साक्षात्कार के हिसाब से, यानी कि आपने ऑनलाइन अप्लाई कर दिया इनमें से किसी भी पदों पे, तो वाहन चालक को छोड़ करके बाकी ये तीन पदों के बारे में साक्षात्कार होगा, यानी कि आपको बुलाया जाएगा, एक एडमिट कार्ड निकालेंगे, वो एडमिट कार्ड के आपके डेट के हिसाब से आपको जो जिस जगह पे बुलाया जाएगा वहाँ पे जाना है। दो आदमी बैठा रहेगा आपके सामने, वो आपसे कुछ कुछ क्वेश्चन पूछेगा, वो आपको बता देना है। आपको बस उसमें कुछ हाई क्वेश्चन नहीं होता, आपसे पूछेंगे क्या आप नौकरी करना चाहेंगे, तो हाँ बोलना, और उसके बाद आपसे पूछेंगे कि इसके इसका क्या काम होता है, तो बस काम के बारे में बस बता देना है मुंह से, हो गया आपका सिलेक्शन। बस यही है इसका सिलेक्शन प्रोसेस, ठीक है दोस्तों। अब इसके बाद बता दो, इस जो नौकरी है ना, इसमें पाँचवीं आठवीं पास से चालीस परसेंट है ना, तैंतीस परसेंट है, तब भी आप अप्लाई कर दीजिएगा, आप आ जाएंगे, ठीक है। और अप्लाई, इसमें अप्लाई मोड जो है वो ऑफलाइन एग्ज़ाम है, ऑफलाइन फॉर्म है। तो ऑफलाइन फॉर्म आपको कहाँ से मिलेगा? तो मैंने teligram चैनल में ऑलरेडी ऑफलाइन फॉर्म डाल दिया है, इसमें teligram का लिंक दिया हुआ है, या फिर आप ऑनलाइन वेबसाइट के थ्रू डाउनलोड करना चाहते हैं तो भी मैंने लिंक डाल दिया है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है साथियों। ये तो रही ऑफलाइन मोड की। अब इसका अप्लाई, अप्लाई ऑफलाइन है तो आप जो फॉर्म है उसको अप्लाई कर देना है, भर देना है। भरने के बाद वो एक लिफाफा में भर करके उसको ये जो जिला न्यायालय बिलासपुर, बिलासपुर में एक ड्रॉप बॉक्स है, उसमें जा करके आपको रख देना है। ऑल इंडिया भर्ती है, कहीं से भी कैंडिडेट जा करके ये फॉर्म को अप्लाई कर सकता है। कोई ऐसा नहीं है कि मैं इस राज्य का हूँ, मैं इस राज्य का हूँ, अप्लाई कर सकता हूँ या नहीं, ऐसी बात नहीं है। सभी राज्य के कैंडिडेट, यानी कि ऑल स्टेट अप्लाई है, ठीक है, ऑल स्टेट यानी कि वो भारत के भारत के क्या है, राज्य के अंतर्गत या भारत के नागरिक होना चाहिए, अप्लाई कर सकता है, ठीक है, आसानी से अप्लाई कर सकते हो दोस्तों। और ऐसे ही बहुत सारी भर्तियों की जानकारी के लिए चैनल से जुड़ जाइए। अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। बहुत सारे बच्चे ये कमेंट करते हैं सर फेक न्यूज़, अरे गवर्नमेंट जॉब का notification मैंने डाल दिया teligram में, फिर कहाँ से फेक हुआ? हंसी आता है उन लोगों के ऊपर यार।
ठीक है, कोई कोई गाली देते हैं, वो कौन गाली देते हैं पता है? दूसरे चैनल वाले जो फेक चैनल बनाते हैं ना, वो लोग अपने चैनल से आकर के फेक आईडी से दूसरे चैनल में गाली देते हैं। अरे वो लोगों को इतना समझ नहीं रहता कि इसने notification डाल दिया है, बच्चों के भलाई के लिए कर रहा है, सभी बच्चे ऊपर उठे इसके लिए कर रहा है साला, तो उसको आगे बढ़ने दो ना। सभी बच्चों को आगे बढ़ने देखना नहीं सकते, क्योंकि वो पड़ोसी वाले ही ऐसे करते हैं कि दूसरे के बच्चों को आगे बढ़ने ना दे बोल के। तो यही सोच करके दूसरे चैनल वाले आ करके उल्टा सीधा कमेंट कर देते हैं। उनको ये पता नहीं है कि ये लिंक दे दिया है ऑनलाइन अप्लाई या ऑफलाइन अप्लाई या official website का इसने लिंक दिया है, फिर भी वो अनपढ़ जैसे काम करता है, ठीक है। और दूसरी बात, जा करके teligram में notification दे दिया है, फिर भी समझते नहीं है। आप बच्चों, आप लोग दूसरे के कहने में मत आओ, आप लोगों को जो बोल रहा हूँ वो बस करो, आप फॉर्म अप्लाई करो, सीधी बात। किसी भी प्रकार का एग्ज़ाम फीस नहीं है, किसी भी प्रकार का एक रिटर्न एग्ज़ाम नहीं है, सिर्फ साक्षात के साक्षात्कार के ऊपर ये नौकरी है। एक बार फॉर्म भर के तो देखो, अच्छी खासी नौकरी है, गवर्नमेंट जॉब है। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए बस इतना ही। आज के अपडेट के लिए चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं नई अपडेट, नई गवर्नमेंट जॉब की जानकारी के साथ। तब तक के लिए साथियों, जय हिंद।